प्रश्न सोलह, वह AP ज्ञात कीजिए जिसका तीसरा पद सोलह है, मतलब ए प्लस दो डी बराबर सोलह दिया हुआ है हमें। तो यहाँ से देखो एक का मान निकाल सकते हैं, ए का मान निकाला हमने सोलह माइनस दो डी, तो इसे हमने पहले ही निकाल लिया ए का मान। अब आगे देखो, सातवां पद पाँचवें पद से बारह अधिक है, अर्थात सातवां पद क्या होगा, ए सेवन बराबर पाँचवें पद से बारह अधिक, ए फाइव से बारह अधिक है। तो देखो सातवां पद क्या होगा, ए प्लस छः डी, पांचवा पद है ए प्लस चार डी प्लस बारह। देखो दोनों तरफ से ए ए कट जाएंगे। अब यहाँ डी निकाल सकते हैं ना, देखो छः डी यहाँ पे है, माइनस चार डी वहाँ से आ जाएगा, बाएं दाहिने से बाएं आ जाएगा, यहाँ बचेगा बारह। तो इस तरह हमारे पास दो डी बराबर बारह आ गया और डी बराबर छः, डी का मान यहाँ से निकल गया। अब यहाँ पे देखो समीकरण एक से, समीकरण एक से ए बराबर सोलह माइनस दो गुणा में डी, दो गुणा में छः, सोलह माइनस बारह, सोलह माइनस बारह चार आ गया। तो हमें ए का मान प्राप्त हो गया और डी का मान प्राप्त हो गया। हमें निकालना क्या है, वह AP ज्ञात कीजिए। तो देखो AP किसे कहते हैं हम, AP होगा हमारा A, A plus D, A plus two D, ऐसे बढ़ता जाएगा AP। तो यहाँ पे AP कितना होगा हमारा, ए कितना है चार, चार, चार प्लस डी, चार प्लस छः दस, दस प्लस छः सोलह, सोलह प्लस छः बाईस, इस तरह से ही हमारा AP आ गया।